हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम क्लास टेंथ का चैप्टर Hundred Dresses का पार्ट टू देखने जा रहे हैं। अगर आपने अभी तक फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सजेशंस कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। एक दिन मिस मैसन को प्रिंसिपल ऑफिस से लेटर मिलता है। उन्होंने उसको कई बार पढ़ा और उसके बारे में सोचा। वांडा के फादर ने उसमें क्लियरली लिखा था कि वांडा अब से स्कूल नहीं आएगी, क्योंकि अब उसको उसके फनी नाम के लिए सिटी में कोई नहीं चिढ़ाएगा, जैसे कि उसे पुराने स्कूल में चिढ़ाया जाता था। मिस मैसन ने लेटर को क्लास में पढ़ा तो अचानक से पूरी क्लास में सन्नाटा छा गया। मिस मैसन ने धीरी आवाज में बोला,
रूम नंबर थर्टीन के किसी भी बच्चे को जानबूझकर किसी के नाम का मजाक नहीं बनाना चाहिए। ये एक बहुत ही सैड न्यूज़ है कि वांडा को ऐसी कंडीशंस को फेस करना पड़ा।
मैडी बहुत परेशान हो गई। उसको बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। वो अपने आप को कर्स करते हुए बोलती है, मुझे जब ही पैगी को रोक देना चाहिए था जब वो वांडा को परेशान करती थी। उसने वांडा को ढूंढने का फैसला किया। उसको लगा कि वांडा ने अभी तक बॉगिन हाइट्स को नहीं छोड़ा होगा। पैगी को भी ऐसा ही लगा। दोनों ने वांडा के घर जाने का प्लान बनाया। वांडा का घर छोटा सा था, उसमें एक कोर्टयार्ड था। उन्होंने डोर नॉक किया, लेकिन अंदर से कोई आवाज़ नहीं आई। वांडा वहां से जा चुकी थी। मैडी ने वांडा के बारे में सोचा और डिसाइड किया कि अब वो कुछ भी गलत होते हुए सहन नहीं करेगी। पैगी और मैडी ने वांडा को एक लेटर लिखा। उन्होंने उसमें वांडा से पूछा कि उसको वहाँ कैसा लग रहा है, उसकी नई टीचर कैसी है। क्रिसमस हॉलीडे के एक दिन पहले मिस मैसन को वांडा का एक लेटर मिला। उसमें लिखा था उसके पास उसके नए घर में और 100 नई ड्रेसेस हैं। वो पुरानी ड्रेसेस को क्लास के बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट कर दे और स्पेशली पैगी को वो ग्रीन ड्रेस दे और मैडी को वो ब्लू वाली ड्रेस दे। उसने लिखा उसे अपने पुराने स्कूल की याद आती है और उसकी नई टीचर मिस मैसन इतनी अच्छी भी नहीं है। पैगी ने मैडी को बोला कि शायद वांडा हमें पसंद करती थी, क्योंकि वांडा ने उनके लेटर का जवाब भी दिया और वो भी बिना किसी इल फीलिंग के। उन्हें बहुत बुरा लगता है कि अब वो वांडा को कभी नहीं देख पाएंगे। घर जाके मैडी ने वांडा की पेंटिंग को दीवार पे पिन कर दिया और उसको देखकर उसकी आंखें भर आई। आशा है आपको वीडियो पसंद आई होगी। Please like, share and subscribe.